हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हो? आप सब काफ़ी अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। तो फ्रेंड्स, आज का थंबनेल देख के आप लोगों को पता चल गए होंगे कि किस टॉपिक पे आज का ब्लॉग होने वाला है। तो फ्रेंड्स, फाइनली मम्मी जो है गाँव से आने वाले हैं। एक महीने से ज़्यादा हो गया मम्मी गए हुए हैं गाँव और अभी फाइनली आने वाला है। मुझे तो बहुत ज़्यादा खुशी हो रहा है अंदर से कि मम्मी इतना दिन नहीं था ना तो मतलब अच्छा नहीं लग रहा था, पूरा घर सुना सुना टाइप कर मतलब थे। और मम्मी के साथ ना मेरा एक भांजा भी आने वाला है, भांजी मतलब मेरा ननद का लड़की, तो वो भी आने वाले हैं हम लोग के यहाँ। तो वीडियो में बने रहना, मेरे लिए गाँव से क्या क्या लाते हैं आप लोगों को दिखाऊँगी सारा कुछ। और वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। और अभी ना मैं बनाऊँगी खाना, मम्मी लोग आके खाने वाले हैं, तो सारा कुछ जो है दिखाऊँगी वीडियो पे। चलो अभी मेरे साथ किचन में चलो।
तो मम्मी लोग जो है फाइनली अभी पहुँचने वाले हैं कुछ ही टाइम में और अभी मैं बनाने वाली हूँ खाना। और यहाँ पे मैं सब्ज़ी बनाऊँगी, मूली और आलू की सब्ज़ी बनाऊँगी और उसके अंदर मूंग दाल और मसूर दाल से मैं चॉप बनाऊँगी छोटा छोटा करके और वो बना के मैं सब्ज़ी के अंदर डालूँगी। तो वीडियो पे बने रहना। और देखो यहाँ पे मैं मूंग दाल और मसूर दाल जो है एक साथ मिक्सी में पीस ले रही हूँ क्योंकि और इसके अंदर ना बहुत सारा कुछ मसाला मिक्स करूँगी, जैसे प्याज, थोड़ा सा लहसुन, ये सब मिक्स करके चॉप बनाना है। ऐसे हम लोग तो दाल का बड़ा भी बोलते हैं, तो ऐसे चॉप बना के सब्ज़ी के अंदर डालूँगी। तो अभी जो है मैं पीस लिया और सारा कुछ मसाला इसमें मिक्स करके जो है चॉप बनाना शुरू कर दिया। आप लोग बताना फ्रेंड्स, ये दाल का हम लोग तो बड़ा भी बोलते हैं और चॉप भी बोलते हैं, तो आप लोग बताना ऐसे टाइप के बनाने से आप क्या बोलते हो दाल का। तो ये इतना काफ़ी टेस्टी लगता है, दो टाइप का दाल मिक्स करके बना रही हूँ ना, तो बहुत ज़्यादा टेस्टी होगा, मुझे पता है। तो बस ऐसे सिंपल सब्ज़ी बना रही हूँ। और यहाँ पे जो है बड़ा मतलब चॉप रेडी हो रहा है, देखो फाइनली। और हम, मैं अभी चावल भी उधर चढ़ा दिया हूँ, तो अभी चावल हो रहा है और दाल भी बनाऊँगी मैं थोड़ा सा। और मम्मी और बाबू के साथ एक मामा भी आ रहा है और मेरा भांजी हो तो बताई हूँ मैं, और दोनों आ रहे हैं, तो सबके लिए बस खाना बन रहा है यहाँ पे। तो देखो यहाँ पे चॉप रेडी हो गया और इसी को बस सब्जी में डालना है। और फ्रेंड्स अभी फाइनली मम्मी आने वाले हैं, मतलब आ रहे हैं। <laughs> तो काफ़ी सच में मैं बताऊँ तो काफ़ी अच्छा मतलब महसूस हो रहा है अंदर से। इतना दिन ना बहुत ही बेकार सा हो रहा था ऐसे, पहले तो आदत नहीं था मम्मी का, तो उस टाइम का बात अलग था, तो अभी आदत पड़ गया मम्मी का, तो अच्छा नहीं लगता है रहने से, मतलब नहीं रहने से। और देखो यहाँ पे जो है मेरा सब्जी बस पक रहा है, अभी थोड़ा टाइम के अंदर पक जाएगा। और दाल के अंदर धनिया पत्ता मैं डाल रही हूँ और दाल जो है पकने वाला है और सब्जी भी। तो फ्रेंड्स ऐसे ना सिंपल सब्जी के अंदर ना ये दाल का चॉप बना के ना सब्जी के अंदर डाल के खा, मतलब डाल के बना के देखोगे तो काफ़ी टेस्टी लगता है, सब्जी जो है बहुत ही टेस्टी बन जाता है। और खाना बनाते बनाते मेरा शाम हो चुका है और मैं अभी संध्या कर रही हूँ, मतलब आरती कर रही हूँ। तो बस अभी मम्मी लोग आने ही वाले हैं, उन लोगों का ही वेट कर रही हूँ मैं संध्या वगैरह दे के और मतलब पूजा करके ना मम्मी लोगों का ही वेट कर रही थी। और फाइनली मम्मी लोग जो आ गए। और ना यहाँ पे ना गाड़ी बाबू रास्ते में खड़ा कर दिया, और बस हाँ मतलब हॉर्न वगैरह कुछ नहीं मारा मतलब मुझे मतलब हम लोग को मालूम ही नहीं पड़ा कि आ गए करके गाड़ी मतलब गेट पे। और वो एक मामा आए हैं, हम लोग मतलब उनके साथ तो वो भी रायपुर में रहते हैं तो उनको छोड़ने के लिए जाएँगे तो इसलिए जो है गेट खोलने के लिए हॉर्न नहीं बजाए तो उनको छोड़ने जाएँगे अभी खाना वाना खा के, थोड़ा फ्रेश होके फिर खाना खा के फिर जाएँगे छोड़ने के लिए। और ये देखो मेरा भांजी, उसका नाम रूपा है। तो बस अभी बहुत सारा कुछ सामान लाए हैं फ्रेंड्स, आप लोगों को देखने को मिलेगा। देखो वो मामा भी ला रहे हैं, <laughs> माँ बोल रहे तुम भी ला रहे हो, तो बस बोला बहुत सारा सामान लाए फ्रेंड्स। तो देखो <laughs> और ना यहाँ पे मैं आप लोगों को अंदर जाके भी दिखाऊँगी अच्छे तरीके से। देखो सामान जो है बहुत सारा, और जो जो सामान लाए ना इधर ना नहीं मिलता है, तो आप लोग अंदर जाए मैं जाके अच्छे तरीके से सारा सामान दिखाऊँगी। और उस टाइम ना माँ माँ के साथ ना अच्छे से गला नहीं मिल पाए, क्योंकि माँ को आते टाइम ना उल्टी हुआ था, तबीयत थोड़ा डाउन हो गया था, सो के आए हैं पूरा रास्ता ऐसा बोल रहा था। तो बस देखो यहाँ पे ना नारियल का लड्डू बना के लाए हैं, मेरा ननद भेजे हैं नारियल का लड्डू बना के। और देखो पूजा के लिए भी कुछ सामान लाए हैं मम्मी। तो हम लोग जहाँ पे रहते हैं ना न्यू रायपुर, वहाँ पे ना पूजा के लिए सामान नहीं मिलता है, तो इसलिए मम्मी जो है गाँव से ख़रीद के लाए हैं। और देखो ये बहुत सारा सब्जी भाजी लेके आए हैं गाँव से। और मुझे ना नेचुरल सब्जी गाँव का बहुत अच्छा लगता है, इधर तो उतना अच्छा नहीं मिलता है, मतलब मिलता है। और वो जो है ना वो मतलब पूरी भाजी, ये देखो ये तो शायद मिलता है इधर, लेकिन खट्टा भाजी और वो ये निकाल रहा है ना, ये कोचूर लोती बोलते हैं हम लोग इसको, तो आप लोग बताना कमेंट में ये क्या है। मुझे तो हम लोग तो कोचूर लोती बोलते हैं, लंबा लंबा सा। तो बस वही बोरा से निकल रहे हैं, बोरा में डाल के लेके आए मम्मी <laughs> ताकि इतना दूर मतलब इतना दूर से सफ़र करके आए तो ताकि सूख ना जाए, इसलिए अच्छे से बोरे में भर के लाए हैं झिल्ली में, पूरा ना बहुत सारा पैकिंग करके लाए हैं। और ये जो है ना कोचूर लोती हम लोग का गाँव मतलब घर का ही है। और वो बरबट्टी देखो मोटा मोटा सा हम लोग का घर का ही है, एकदम देसी वाला प्योर। और इधर ना मोटा मोटा बरबट्टी नहीं मिलता है, बस पतला पतला सा मिलता है, अच्छा नहीं लगता है खाने में। और ये देखो सीताफल ये मेरा ननद ने भेजा है, अभी ठंडा का टाइम आ गया, सीताफल अभी भी है। और ये देखो ये जो है ना निकाल रहा है बॉक फूल, हम लोग इसको तो बॉक फूल बोलते हैं, सफ़ेद सफ़ेद फ्रेंड्स। आप लोग बताना ये हम लोग जिसको बॉक फूल बोलते हो आप लोग क्या बोलते हो? <laughs> कुछ तो बोलते हो, ये ना थोड़ा मीठा मीठा सा लगता है। और देखो मस्त दो झिल्ली में भर के लाए हैं, ये तो रायपुर में मैं अभी तक आज तक नहीं देखी हूँ। तो बताना कमेंट में क्या बोलते हो फूल को आप लोग। और देखो गोल गोल सा ये मुंबई लंका बोलते हैं हम लोग, मुंबई मिर्ची। तो बस <laughs> ये सब इधर नहीं मिलता है। और देखो जाम ये भी गांव से है, मतलब सारा कुछ जो है नेचुरल गांव का देसी वाला लेके आए। और ये इसको आप लोग क्या बोलते हो बताना फ्रेंड्स, हम लोग तो इसको सापला बोलते हैं, ना नल मतलब सापला फूल बोलते हैं, सापला फूल। तो बस ये ना मैं लेने के मतलब लेके आने के लिए बोला था मम्मी को, और माँ जो है लाए, बहुत ही अच्छा लगा। और देखो बहुत सारा सामान लाए फ्रेंड्स। आज का ब्लॉग कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में बता।